चलिए तो आज एक नए सेशन में हम लोग मिलेंगे बिहार का नदी तंत्र, क्योंकि आप देख रहे होंगे कि लगातार पंद्रह बीस दिनों से बिहार चर्चा में है और वो बाढ़ के कारण भारी तबाही और हर साल होता ही है, इसका कोई अस्थाई निदान अब तक नहीं निकल चुका है। तो इसी क्रम में आज जितने भी बिहार के नदी हैं वो देखेंगे। तो देखते समय इस बात पे गौर करना है कि हम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछा है उस हिसाब से देखेंगे। जैसे क्वेश्चन पहले देखिएगा प्रीवियस ईयर उलट के तो आपको नजर आएगा कि बिहार में गंगा जो है वो किस जिले में सर्वप्रथम प्रवेश करती है, तो बक्सर उसमें ऑप्शन था और बक्सर आंसर हुआ। फिर वैसे ही क्वेश्चन पूछे हुए हैं कि बिहार के कितनों जिलों से होके बिहार गंगा नदी गुजरता है, तो उसमें बारह ऑप्शन थे, तो दोनों तट की बारह जो जिला है वो हम देखेंगे। उसके बाद अब तक जो क्वेश्चन नहीं पूछा है वो उम्मीद करके हम लोग पढ़ेंगे। जैसे उत्तर बिहार के कितने जिले हैं वो गंगा को टच करते हैं, या फिर दक्षिण बिहार के कितने जिले हैं वो गंगा को टच करते हैं, तो या फिर उत्तर बिहार की जो नदी है उसमें पश्चिम से पूरब की ओर क्रम पूछ दे या पूरब से पश्चिम की ओर पूछ दे। वैसे ही दक्षिण बिहार की जो नदी है उसमें दक्षिण से या सॉरी पश्चिम से पूरब या पूरब से पश्चिम पूछ दे, या फिर नदी के किनारे कौन सा शहर है, जैसे गंडक के किनारे अब हाजीपुर देखेंगे, या फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में देखिएगा पाटलिपुत्र किन दो नदियों के संगम पे है, तो गंगा सोन। चलिए एक एक करके क्रम से देखते हैं, बहुत लंबा सेशन नहीं है। और साथ ही हम यह भी देखेंगे कि नदी का विस्तार से उद्गम और इसका मुहाना। तो जो राष्ट्रीय स्तर के नदी है जैसे गंगा, वो गंगा पढ़ते समय देखेंगे, लेकिन बिहार में उसका कितना डिस्टेंस है ये सब देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए ये हुआ पूरब, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण। पूरब में पश्चिम बंगाल, उत्तर में नेपाल और पश्चिम में उत्तर प्रदेश, दक्षिण में झारखंड, ये सीमा हो गया। अधिकतर नदी जो निकल के मिल रही है या फिर बिहार से गुजर रही है वो या तो झारखंड के पठारी क्षेत्र से या हिमालय रेंज से। सबसे पहले गंगा को देखेंगे। ये गंगा गंगोत्री ग्लेशियर से उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड से निकलकर उत्तर प्रदेश होते हुए बिहार के बक्सर में प्रवेश करती है और 445 किलोमीटर दूरी है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में देखिएगा ये पूछे हुए कि गंगा जो है वो बिहार में कितने किलोमीटर में प्रवाह होती है, तो वो 445 किलोमीटर और फिर बंगाल की खाड़ी में चली जाती है। तो गंगा के बाईं तरफ से या फिर बिहार के पश्चिम से पूरब की तरफ क्रम देखेंगे। घाघरा, गंडक, बूढ़ी गंडक, बागमती, अवधारा, कमला, कोसी, कनकई, महानंदा। एक बार फिर से देखिएगा, गंगा के बाईं तरफ घाघरा, गंडक, बूढ़ी गंडक, बागमती, अवधारा, कमला, कोसी, कनकई और महानंदा। अब उल्टा पूछ दे, जैसे पूरब से पश्चिम की तरफ महानंदा, कनकई, कोसी, कमला, अवधारा, बागमती, बूढ़ी गंडक और गंडक। वैसे ही पूछते गंगा के दाहिने ओर से मिलने वाले नदी कर्मनाशा, ये बिहार और उत्तर प्रदेश के बीच सीमा बनाती है और ये इसको अपवित्र मान, नदी माना जाता है। सोन, सबसे पहले कर्मनाशा, सोन, पुनपुन, फल्गु, धाधर, पंचाने, बडुआ। या पूरब से पश्चिम की तरफ देखिएगा, बडुआ, पंचाने, धाधर, फल्गु, पुनपुन, सोन, कर्मनाशा। अब क्वेश्चन यहां से पूछे हुए फल्गु या निरंजना बोध गया से महात्मा बुद्ध को किस नदी के किनारे तपस्या करते हुए ज्ञान प्राप्त हुआ था, तो ये पूछ देगा वो बोध गया। अब देखिएगा गंडक, ये अन्नपूर्णा श्रेणी से निकलकर सोनपुर में पहलेजा घाट के पास गंगा से मिल जाती है। घाघरा या सरयू, ये मापचोचुंग ग्लेशियर नेपाल से निकलकर छपरा के समीप गंगा में विलीन होती है। फिर नेक्स्ट देखेंगे बागमती, अवधारा, कमला, कोसी, ये सब महाभारत श्रेणी नेपाल से निकलकर बाईं ओर से गंगा में मिलती है। और सबसे पूरब में नदी पूछ दे, एक बार पूछ चुका है, सबसे पूरब में महानंदा। ऑप्शन में देखिए क्या क्या ऑप्शन है, उसी के अनुसार से क्वेश्चन बनेगा। ये हो गई उत्तर बिहार की। अब दक्षिण बिहार के देखिए, विंध्याचल श्रेणी कैम कैमूर से ये कर्मनाशा निकलती है। फिर अमरकंटक, तो मध्य प्रदेश में अमरकंटक से तीन नदी निकलती, एक नर्मदा, सोन और एक उड़ीसा में जाने वाली नदी, देखिएगा उसको फिर छोटा नागपुर पठार से पुनपुन और वहीं से फल्गु, धाधर, पंचाने, बडुआ, ये सब झारखंड के छोटा नागपुर पठार से निकलती है। तो बहुत मुश्किल नहीं है, अगर तीन चार बार याद कीजिएगा तो याद हो जाएगा और एक आध क्वेश्चन रहेगा ही रहेगा। देखते समय इस बात का गौर कीजिएगा कि नदी किनारे अगर कोई शहर है वो देख लीजिएगा, या फिर कोई धार्मिक स्थल है। अब एक प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन देख लीजिए, बिहार में गंगा की लंबाई कितनी है? तो 445 किलोमीटर। टोटल 12 जिले से गंगा बिहार में जाती है। बक्सर, भोजपुर, सारण, पटना, वैशाली, समस्तीपुर, बेगूसराय, खगड़िया, मुंगेर, भागलपुर, पूर्णिया और कटिहार। ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। तो रिवीजन करते समय तीन चार बातों को याद रखना। एक, नदी बाईं ओर से मिल रही है कि दाईं ओर से। जब बाईं ओर से पूछेगा, नदी ऐसे जा रही है, उत्तराखंड उत्तर प्रदेश होते पूरब की तरफ बंगाल की खाड़ी में, तो बाईं ओर से पूछेगा तो घाघरा, गंडक, बूढ़ी गंडक, बागमती, अवधारा, कमला, कोसी, कनकई और महानंदा। दाईं ओर से पूछ देगा कर्मनाशा, सोन, पुनपुन, फल्गु, धाधर, पंचाने, बडुआ। याद रखना, तीन चार बार आप देखिएगा तो याद हो जाएगा, बहुत मुश्किल नहीं है। नदी का उद्गम स्थल कहाँ है और कहाँ जाके गंगा से मिल रही है। तो ये गंडक पहलेजा के समय, पहलेजा घाट सोनपुर में, बागमती मुंगेर के पास, सप्तकोसी कुर्सेला के नजदीक, महानंदा मनिहारी कटिहार में, सोन मनेर के पास और पंचाने मुंगेर के पास। बहुत मुश्किल नहीं है, तीन चार बार देखिए याद हो जाएगा। और प्रीवियस ईयर का जो क्वेश्चन पूछ चुका है वो भी देख लीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप रिवीजन कीजिए।